बिहार के सिवान में फिर से बेखौफ अपराधियों ने अपना कहर बरसा दिया है। छठ घाट से लौट रहे पूर्व मुखिया को गोली मार दिया है। इस वारदात के बाद पूरे इलाके में दहशत का माहौल कायम हो गया। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर बिहार के सिवान जिले से आ रही है, जहां छठ घाट से लौट रहे पूर्व मुखिया को अपराधियों ने गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया। अपराधियों ने बिना पूछे पूर्व मुखिया पर दे दनादन गोलियों की बरसात करना शुरू कर दिया। गोलियों की बौछार से पूरा इलाका गूंज उठा। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा का समापन हो गया है। उसी में उगते हुए सूर्य को अर्घ देकर मुखिया अपने परिवार वालों के साथ रास्ते में आ रहे थे, तभी बीच रास्ते में अपराधियों ने पूरा प्लानिंग के साथ उनको घेर लिया। घेर लेने के बाद उनके ऊपर पूरा गोलियों की बौछार करना शुरू कर दिया। सिवान में पूरा अपराधी बेखौफ हो गए हैं। दिवाली के दिन भी अपराधी अपना जमकर तांडव मचाया था और एक व्यक्ति की हत्या कर दिया था। उसी में महापर्व छठ का समापन के दिन भी एक मुखिया की गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया है। हालांकि मुखिया की स्थिति गंभीर बनी हुई है। दरअसल पूरा मामला यह सिवान के जिले की गुठनी थाना क्षेत्र के सोहगरा में छठ घाट से लौट रहे पूर्व मुखिया को अपराधियों ने दे दनादन गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया है। जिनको गोली लगी है उनकी पहचान पूर्व मुखिया बैजनाथ चौधरी पिता रामायण चौधरी के रूप में हुई है। इसके पहले भी पूर्व मुखिया पर हमला किया गया था। वहीं स्थानीय लोगों के द्वारा पहले उनको प्राथमिक स्वास्थ्य में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने चिंताजनक स्थिति को देखते हुए सिवान सदर अस्पताल रेफर कर दिया। वहीं गुस्साए परिजनों ने अस्पताल में हंगामा भी किया हुआ है। हालांकि बताया जा रहा है कि लोगों ने अस्पताल में इसलिए हंगामा किया है कि अस्पताल में कोई भी अच्छी व्यवस्था नहीं थी, अच्छी इलाज के लिए कोई भी मेडिकल किट नहीं थी, इसलिए लोगों ने वहां पर जमकर हंगामा किया। सिवान में अपराधी पूरी तरह से बेलगाम हो गए हैं, लगातार अपनी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं और पूरी खुशी मातम में तब्दील कर दे रहे हैं। छठ महापर्व का समापन होती है, अपराधियों ने अपना तांडव दिखा दिया और दिवाली के दिन भी अपराधी ने तांडव दिखाया था। अपराधी दो मिनट के अंदर पूरे परिवार वालों को उजाड़ दे रहे हैं। पूरा खुशी का माहौल मातम में तब्दील हो जा रहा है। लगातार दिन हो या रात हो, हत्या लूटपाट अब आम बात हो गया है और अपराधियों में पुलिस का डर तनिक सा भी नहीं रह गया है। वहीं इस घटना के बाद थाने के पुलिस मामले की तप, तफ्तीश में जुट गई है। हालांकि छठ को देखते हुए प्रशासन की भी व्यवस्था टाइट किया गया है। प्रशासन की भी अपना ड्यूटी कर रही थी, लेकिन बिहार में पुलिस जवानों की काफ़ी संख्या कम है, इसके कारण अच्छी व्यवस्था नहीं हो पाती है। सरकार को इस पर एक्शन लेने की जरूरत है। पूर्व मुखिया अपराधियों ने जैसे ही गोलीबारी किया, पूर्व मुखिया वहीं पर गिर गए। लोगों में अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया है। दौड़े दौड़े लोग घटनास्थल पर पहुंचे और देखा कि पूर्व मुखिया को अपराधी गोली मारकर फरार हो गए हैं।